सावधान। <clears throat> चलिए कुछ बातें करते हैं। हाँ, डरिएगा नहीं, सबसे पहले डरिएगा नहीं। ये इलेक्ट्रिसिटी में जनरेट करा इसलिए मैं हाथ रगड़ रहा हूं, फ्रिक्शन से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं Electric Charge की। बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, आप जानते हैं, केवल थोड़ी बहुत हिस्ट्री हमको इसके बारे में बात करनी है, ठीक है, थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे। देखिए, 600 बीसी मतलब आज से तकरीबन 2700 साल पहले, 2100 ये हो गया और 600 उधर हो गया। 600 बीसी में एक फिलासफर थे ग्रीस के, जिसको यूनान कहते हैं हिंदी में, ग्रीस के एक फिलासफर थे जिनका नाम था थेल्स। थेल्स, उन्होंने देखा कि अगर एक अंबर नाम का एक, अंबर किसको कहेंगे, जैसे गोंद होता है ना, गम होता है गोंद, वैसा एक येलो कलर का एक रेजिन होता है, एक गोंद होता है अंबर नाम का, एक यूं कहिए आप गोंद ही कह लीजिए उसको, ठीक है, एक टाइट गोंद, जैसे आपकी इरेजर होती है, हल्का सा फ्लेक्सिबल होती है, वैसा गोंद होता है। और उसको उन्होंने उल पे रगड़ा कॉटन में, और देखा कि वो छोटे छोटे पार्टिकल्स को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रही थी। ये किसने देखा? थेल्स साहब ने देखा। ये वहां के फिलासफर थे। अब जैसे जिन लोगों के बाल हैं वो जानते होंगे, जिन लोगों के हैं, मेरे भी हैं लेकिन कम है इसलिए हम कम जानते हैं, जब थे तभी हम हम भी जाना करते थे कि अगर आप अपना पेन ले लीजिए और बाल में खूब कस के रगड़िए, हम रगड़ नहीं रहे कि दो चार टूट जाएंगे इसलिए नहीं रगड़ रहे हैं, रगड़िए और उसको कागज के टुकड़ों के पास लाइए तो कागज के टुकड़ों को चिपका लेता है। तो उन्होंने देखा कि जब अंबर, अंबर एक येलो टाइप का रेजिन होता है, गम टाइप का मटेरियल होता है जो समुद्र के किनारे कहीं कहीं पे पाया जाता है, ठीक है, उसको गोंद समझ लीजिए आप। उसको जब उन्होंने, जैसे आप कपड़े में कोई चीज ऐसे ऐसे रगड़ लें तो देखा गया कि वो कुछ छोटे छोटे पार्टिकल्स को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता है। ये थेल्स साहब ने देखा था आज के तकरीबन 2600-2700 साल पहले। अब देखा तो देखा, लोगों से कहा होगा उन्होंने, देखो हमने इसको रगड़ा और ये इससे छोटे छोटे पार्टिकल्स को घसीट लिया। तो बोले घसीट लिया तो घसीट लिया तो क्या दिक्कत है, और रगड़ो जाकर के, हमसे क्या मतलब है। रात गई बात गई, उनकी बात को किसी ने तवज्जो दिया नहीं, ठीक है। इसके बाद 1600 एडी, चिंता मत करिए, जो लिखना वाली बात होगी वो हम बता देंगे, अभी तो कहानी को बताई जा रही है। 1600 एडी में एक विलियम गिलबर्ट साहब आए, विलियम गिलबर्ट, ये डॉक्टर थे, साइंटिस्ट कह सकते हैं आप इनको, ये डॉक्टर थे और क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट जो इंग्लैंड की महारानी थी उनके पर्सनल डॉक्टर थे। इन्होंने ये इनकी बात को देख थोड़ा दिमाग लगाया कि बहुत साल पहले थेल साहब कुछ कहे गए थे, इन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट किए, इन्होंने भी कुछ चीज़ों को रगड़ा। जैसे इन्होंने ग्लास रॉड को लिया और ग्लास रॉड को कपड़े में ऐसे रगड़ा, ठीक है, और ग्लास रॉड को जब ले गए छोटे-छोटे पार्टिकल्स के पास में, कोई पेपर के पास में, तो देखा कि कोई चीज़ वो उसको अट्रैक्ट कर लेता है। तो उन्होंने कहा ये है क्या, ठीक है ये था होता है, लेकिन क्यों ऐसा हो रहा है? तो उन्होंने कहा कि ये चार्ज है, वो ये चार्ज है, और चार्ज किस क्यों डेवलप हुआ? फ्रिक्शन की वजह से। तो उन्होंने कहा कि दो पार्टिकल को जब रगड़ा जाता है तो उनके फ्रिक्शन की वजह से एक प्रकार का चार्ज डेवलप हो जाता है। अभी उसका नाम नहीं मालूम था किसी को, उसका नाम दिया चार्ज है, एक चार्ज डेवलप हो जाता है। अब चूंकि फ्रिक्शन की वजह से हुआ है इसीलिए इसको इलेक्ट्रिसिटी कहा गया, फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। क्या नाम दिया गया? Frictional electricity, given by William Gilbert. तो सबसे पहली बात आप लिखिएगा फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। बहुत डिटेल में हम नहीं जाएंगे, उतना ही बताएंगे जितना आपका रिक्वायरमेंट है। फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी, थोड़ी कहानी लिखिए इसमें, लिखिए the property, the property of rubbed substances, लिख नहीं रहे हम, the property of rubbed substances due to which, due to which they attract light particles. The property of rubbed substances due to which they attract light particles called electricity, called electricity. उन्होंने इसका नाम इलेक्ट्रिसिटी दिया। समझ में आ रही बात हम क्या कह रहे हैं? उन्होंने कहा अगर रब्ड सब्सटेंस, मतलब दो सब्सटेंस रब किए जाएं, अब किसमें किसको रब करना वो बात की बात है, दो सब्सटेंस को रब किया जाए तो इन सब्सटेंसेस में छोटे-छोटे पार्टिकल्स को अपनी ओर अट्रैक्ट करने की एक प्रॉपर्टी जनरेट हो जाती है, अपने आप हो जाती है। तो उन्होंने कहा इसे इलेक्ट्रिसिटी कहेंगे। ठीक है, पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, द इलेक्ट्रिसिटी, अब इसका नाम क्या दिया गया, the electricity developed, the electricity developed Due to rubbing, due to rubbing और friction, due to rubbing और friction is called frictional electricity. इसी का नाम दिया उन्होंने फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी और स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी। स्टेटिक इलेक्ट्रिसिटी, इसको फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं या स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। ठीक है, तो समझ में आया नाम आपको, ये हो गई फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। अब जरा Electric Charge के बारे में बात करते हैं। अब क्या-क्या एक्सपेरिमेंट किए गए, उसमें नाम क्या दिया गया, इसको एक बार रीडिंग कर लीजिएगा, बहुत ज्यादा अंदर नहीं जाना है, चिंता मत करिए। देखिए, ग्लास को लिया गया, एक ग्लास रॉड ली गई और उसको सिल्क के साथ रगड़ा गया। सिल्क, सिल्क कह दीजिए या आप क्लॉथ कह दीजिए, ऊल कह दीजिए, ऊल कह दीजिए, सिल्क के साथ रगड़ा गया। एक और ग्लास रॉड ली गई और उसको फिर सिल्क के साथ रगड़ा गया। अब जरा ध्यान से समझिएगा, इस ग्लास रॉड को, ये वाली जो ग्लास है और दूसरी वाली ग्लास रॉड को एक दूसरे के नजदीक लाया गया, तो देखा जैसे ही दोनों ग्लास रॉड को नजदीक लाया गया ये दोनों दूर हो गए। क्या मतलब है भाई? इसका मतलब ये ग्लास रॉड इस ग्लास रॉड को रिपेल कर रही है। कब? रगड़ने के बाद। जब मैंने सिल्क में से इसको रगड़ा और दो, दो ग्लास रॉड लिए, सिल्क में से रगड़ा हमने, तो और ग्लास और ग्लास रॉड को नजदीक लाए तो देखा ये दूर हो रहे थे। तो हमने कहा कुछ तो गड़बड़ है। अभी देखिए ये एक्सपेरिमेंट चल रहा है, अभी क्या है इनको कुछ नहीं मालूम। अब आप कहेंगे हमको तो मालूम है, तुमको इसलिए मालूम है कि तुमको बता दिया गया है। ये वो उस दौर की बात है जब इनको कुछ मालूम नहीं होता था, ये सब एक्सपेरिमेंट चल रहे थे जब इलेक्ट्रॉन की खोज नहीं हुई थी, तब की बात हो रही है। इसके बाद एक प्लास्टिक रॉड ली गई, एक प्लास्टिक को भी ऊल में रगड़ा गया और दो प्लास्टिक रॉड को नजदीक लाया गया, तो देखा प्लास्टिक प्लास्टिक रॉड भी रिपेल कर रही थी। क्या ठीक है, एक ग्लास एक प्लास्टिक को लाया गया, दो ग्लास लाए गए रिपेल हो गए, दो प्लास्टिक लाए गए रिपेल हो गए, एक ग्लास एक प्लास्टिक लाया गया तो देखा एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, दोनों को टच करा दिया गया। टच कराने के बाद देखा गया इसके बाद ना तो ये रिपेल कर रहे थे ना तो ये अट्रैक्ट कर रहे थे, गड़बड़ हो गया। क्या हो रहा है भाई? तो ये कहा गया कि भाई दो ग्लास रॉड एक दूसरे को रिपेल कर रहे थे, दोनों के बीच सेम चार्ज था। चार्ज मालूम था, अभी चार्ज का नाम नहीं दिया गया है। दो प्लास्टिक रॉड लेके आ रहे थे, दोनों रिपेल कर रहे थे, दोनों के पास सेम चार्ज था, और एक ग्लास और एक प्लास्टिक लाए तो अट्रैक्ट कर रहे थे, दोनों पे अपोजिट चार्ज था, और दोनों को टच करा दिया तो एक दूसरे के चार्ज को न्यूट्रल कर दिया, जीरो कर दिया। और जीरो मैथमेटिक्स में कौन करता है? जब माइनस में से प्लस होता है तो वो जीरो होता है। तो उन्होंने कहा इसका नाम ऐसा करते हैं, एक को माइनस चार्ज लिख देते हैं और एक को प्लस चार्ज कर देते हैं। तो उनका नाम क्या दिया गया? Negative charge and positive charge. अभी इलेक्ट्रॉन की बात नहीं हो रही है, इलेक्ट्रॉन की खोज नहीं हुई है। तो चार्ज के नेमिंग कैसे दिया गया? एक को पॉजिटिव चार्ज दिया गया और एक को नेगेटिव चार्ज दिया गया। फिर हम बता रहे हैं इलेक्ट्रॉन की खोज नहीं हुई है, अभी होने वाली है, अभी हम खोज करने जा रहे हैं, ठीक है। तो समझ में आया कि नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज क्यों दिया गया? समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? अच्छा, दूसरी बात, जब इलेक्ट्रॉन की खोज हुई तो उसका नाम इलेक्ट्रॉन ही क्यों रखा गया? क्योंकि सबसे पहले, सबसे पहले जो जिन्होंने चार्ज के बारे में थोड़ा दिमाग में नॉलेज दिया था वो थे मिस्टर थेल्स। और थेल्स ने जिस अंबर नाम के सब्सटेंस को रगड़ा था उसको लैटिन भाषा में इलेक्ट्रॉन कहते हैं, E L E K T R O N, उसको इलेक्ट्रॉन कहते हैं। इसीलिए उनको सबसे पहले जो नाम चार्ज का दिया गया उसको इलेक्ट्रॉन दिया गया। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? अब आप कहेंगे अभी तो हुई नहीं खोज, कैसे हम नाम बता दें? अरे ठीक है, पुराने समय जो आप पढ़ चुके हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? इलेक्ट्रॉन की खोज सर जे जे थॉमसन। प्रोटॉन की खोज, न्यूट्रॉन की खोज, हैं? न्यूट्रॉन की खोज चैडविक, याद है ना नाम? मैं उनकी नाम नहीं कर रहा हूं। तो समझ में आया कि चार्ज क्या होता है। दो पार्टिकल को जब रब किया गया, आप लोग जैसे अभी जाड़ा आ रहा है, अभी तो नहीं आ रहा, आएगा जाड़े में जब आप हम बहुत टाइट कपड़े पहनते हैं तो कभी मान लिया जैसे स्वेटर हम उतारते हैं, रात कभी वो थोड़ा अंधेरा देखो तो चरचराहट की आवाज तो आती है, लगता नहीं उसमें ऐसा लगता नहीं लगता है? या बहुत टाइट मान लिया लोअर हम पहने और लोअर उतार रहे हैं तो लगेगा पैर चरचराहट की आवाज आ रही है। तो ये क्या होता है भाई? क्योंकि जो हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी भी चार्ज है, हमारी बॉडी में भी चार्ज है। और जब हम कपड़े पहनते हैं जो चिपके हों हमारे, मान ले हमने जो है लोअर पहन रखा है टाइट बिल्कुल, तो हमारी बॉडी से चिपका हुआ, जब उसको उतारते हैं तो फ्रिक्शन उसमें क्रिएट होता है और वो चरचराहट की आवाज होती है। तो ये चार्ज है। ये कौन सा चार्ज है? ये फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है। तो समझ में आ गया इसका चार्ज पॉजिटिव और निगेटिव क्यों रखा गया। तो चार्ज के बारे में कुछ बातें तो समझ में आ गई, ज्यादा नहीं बताएंगे, बहुत अंदर नहीं जा रहे हैं, उतना ही जा रहे हैं जितनी जरूरत है, ठीक है। अब आप कहेंगे इसमें हमको पढ़ना क्या है, इसमें कुछ नहीं पढ़ना है आपको, बस केवल आपको यह पढ़ना है कि ग्लास में से सिल्क को रगड़ा गया तो ग्लास पॉजिटिव हो गया और सिल्क निगेटिव हो गया, ठीक है। अब हम कितने तरीके से उसको चार्ज कर सकते हैं, लिखना कुछ नहीं इसमें, एक बार किताब को उठाइएगा और सरसरी निगाह से पढ़ डालिएगा, कुछ बातें ऐसी उसमें होंगी जो शायद हम नहीं बता रहे हों, तो डिस्कस कर लीजिएगा, कोई नई बात नहीं है। तो how to charge the substance, substance को चार्ज कैसे किया जाए, how to charge the substance, substance substance को चार्ज कैसे किया जाए, तो सबसे पहले तो उसको चार्ज हम करेंगे बाय रबिंग, बाय रबिंग, जो कि सबसे पहले शुरुआत की गई, जिसको कि फ्रिक्शन कहेंगे। रबिंग करके उसको हम चार्ज करेंगे। उसे क्या होगा, हमने चूंकि चार्ज के दो टाइप बताए, एक पॉजिटिव टाइप एक नेगेटिव टाइप, तो हमने क्या किया, जब दोनों को रगड़ा तो एक से कुछ चार्ज दूसरे में चला गया। अब मैं इलेक्ट्रॉन पे आता हूं, अब खोज हो गई मान लेते हैं। जब हमने उसको रगड़ा होगा तो आप जानते हैं किसी भी एटम में न्यूक्लियस होता है पॉजिटिव चार्ज और उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। तो जब आप दो सब्सटेंस को रगड़ते हो आपस में तो एक से इलेक्ट्रॉन टूट करके दूसरे बॉडी में चले जाते हैं। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होता है, नेगेटिव। कितना होता है, 1.6 point six into ten power minus nineteen. तो अगर किसी सब्सटेंस से इलेक्ट्रॉन चले गए तो नेगेटिव चार्ज दूसरे में चला गया, तो जिसमें चला गया वो नेगेटिव चार्ज हो गया और जिससे चला गया वो पॉजिटिव चार्ज हो गया। तो अगर मुझसे कहा जाए नेगेटिव चार्ज तो हम समझ जाएंगे कि वहां पर इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, और अगर कहा जाए पॉजिटिव चार्ज तो हम क्या समझेंगे, अगर हमसे कहा गया एक बॉडी में नेगेटिव चार्ज है तो हम समझ गए इसमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, और हमसे कहा जाए पॉजिटिव चार्ज है तो हम क्या समझेंगे कि प्रोटॉन ज्यादा है। सब लोग बोलो भाई, इलेक्ट्रॉन कम बोला इन्होंने, वैसे अक्सर ये सही बोलते हैं तो इनकी बात लोग मान लें, कभी कभी झूठ भी बोलते हैं, मतलब हमेशा ना मानिएगा। इलेक्ट्रॉन कम है, क्यों? क्योंकि प्रोटॉन न्यूक्लियस में होता है और प्रोटॉन चार्ज ट्रांसफर के लिए जिम्मेदार नहीं होता है, वो न्यूक्लियस में होता है, अपना न्यूट्रॉन के साथ खाना पकाना खेला करता है, वो बाहर से मतलब नहीं है, बाहर दुनिया से, बाहर दुनिया पापा जाने, सब्जी लेके आना हो आओ, ना हो तो हम दाल चावल बनाए बैठे।
तो अगर किसी सब्सटेंस से नेगेटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, और अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन कम है, ठीक है। तो पहला तो हम किस प्रकार से किसी बॉडी को चार्ज करेंगे, बाय रबिंग, रबिंग करके उसको हम चार्ज करेंगे, ठीक है। दूसरा तरीका हम कैसे उसको चार्ज करेंगे, बाय इंडक्शन। दूसरा जो तरीका है, पावनी समझ में आ रही बात? बहुत ज्यादा दिमाग में जोर ना डालिएगा, हल्की हल्की बातें समझिएगा, क्योंकि Coulomb's Law से मेन आपका वर्क स्टार्ट हो गया है। दूसरा है बाय इंडक्शन। दूसरा जो मेथड है बाय इंडक्शन, ये जरा खतरनाक मेथड है। इंडक्शन नाम सुना होगा आपने, हमने फ्लो ऑफ हीट में एक इंडक्शन वर्ड यूज किया था। इंडक्शन में होता क्या है जरा समझिएगा। ये तो आपको समझ में आ गया कि नेगेटिव चार्ज होता है किसी में, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, और पॉजिटिव चार्ज होता है। देखिए हमने दो सब्सटेंस लिए, दो इस प्रकार से सब्सटेंस लिए और दोनों को ऐसे टच करा दिया। ये दो सब्सटेंस हैं, ये न्यूट्रल हैं, चार्ज है इसमें, जितने इलेक्ट्रॉन है उतने ही प्रोटॉन है, लेकिन ये न्यूट्रल है, ठीक है। हम अब क्या किए, एक रॉड इसके नजदीक लेकर के आए। डायग्राम जो बना रहे हैं मतलब उससे तो गंदे बनते हैं हमारे डायग्राम, लेकिन क्लियर दिखाई पड़ रहे हैं ना। तो एक रॉड लेके आए, रॉड पे पॉजिटिव चार्ज था, तो हमने देखा क्या, जरा समझिएगा। जैसे पॉजिटिव चार्ज हुआ वैसे ही इसके जो, इसका जो नेगेटिव चार्ज है, मैं इलेक्ट्रॉन नहीं बोल रहा हूं, इसका जो नेगेटिव चार्ज है वो पॉजिटिव की ओर शिफ्ट हो गया, यानी ये नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव की तरफ शिफ्ट हो गया। क्या इस रॉड ने इसको टच किया? क्या इस रॉड ने इसको टच किया? क्या ये रॉड इस बॉडी को टच कर रही है? दूर है भाई, ठीक है, दूर से ही ये इफेक्ट क्रिएट कर रही है। इसी को कहते हैं इंडक्शन। क्या कहा जाता है? इंडक्शन कहा जाता है। आप लोगों के बीच में भी इंडक्शन होता है। जरा लड़कों में इंडक्शन कैसे होता है सुन लीजिए। अगर कोई सड़क में जा रहा है लड़का और उसने अपना कंघा निकाला और ऐसे बाल खींचा, बगल वाला जो निकलेगा <laughs> वो भी निकालेगा अपना। अब से मैं तो रखता नहीं कंघा, तो मेरे इंडक्शन कैसे आएगा? मैं अपने ऐसे हाथ से सही कर लूंगा अपने आप। क्लास में जैसे लड़कियां पढ़ रही हैं वो ग्रुप होता है, दो तीन लड़कियों के ग्रुप होते हैं। नहीं, मैं एज ए टीचर हूं तो मैं जानता हूं, अब बुरा ना मानिएगा कोई लड़ना शुरू कर दे, मैं ऐसे ही कह रहा हूं। तो एक ने किताब निकाली पढ़ने के लिए ग्रुप ने, तो बगल वाले ग्रुप ने <laughs> बड़ी यहीं पढ़े वाली <laughs> बड़ी हीरोइन बनी है, तुमसे क्या मतलब।
वो पढ़ रही हैं, उनको तुमसे क्या मतलब है, लेकिन वो अपने आप हूं करेंगे। इसी को इंडक्शन कहते हैं। देखो पॉजिटिव चार्ज लाए तो इसका निगेटिव चार्ज पॉजिटिव की ओर शिफ्ट हो गया, इसको टच नहीं किया, इसी को इंडक्शन कहा गया, और इधर का पार्ट इसका पॉजिटिव हो गया। ठीक, अब हमने क्या किया, इनको अलग कर दिया। अभी इसको नहीं हटा रहे, अगर मैं इसको हटा दूंगा तो ये फिर मिल जाएंगे, इसको नहीं हटा रहे हैं, और हमने इन दोनों सब्सटेंसेस को अलग-अलग कर दिया, तो एक निगेटिव चार्ज हो गया, एक पॉजिटिव चार्ज हो गया, दोनों चार्ज हो गए। हमने ना तो इनको रगड़ा था, ना फ्रिक्शन इसमें क्रिएट किया था, ना हमने अलग से कोई वायर इसमें टच किया, हमने केवल एक पॉजिटिव चार्ज जो बॉडी है इसके नजदीक ले आए थे और इसको चार्ज कर दिया। इसको कहा जाता है इंडक्शन। तो दो तरीके हो गए चार्ज के, एक बाय रबिंग, एक बाय इंडक्शन। तो समझ में बात आ गई होगी, ठीक है। दो प्रकार के चार्ज होते हैं। तो इतनी बातें आपको हल्की सी मेमोरी में रखनी है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। अब जरा समझिएगा, ये नोट करते रहिएगा क्या क्या पॉइंट्स पढ़ाए गए हैं। जब बुक में पढ़ोगे तो थोड़ा इंटरेस्ट भी आएगा, ठीक है। ये इंडक्शन वाला बड़ा अच्छा डायग्राम एस एल अरोड़ा ने बनाया है, उसको देख लेंगा, और अच्छा अच्छा बना के उन्होंने दिया है। अब जब पढ़ोगे तो समझ में आएगा क्या कहा गया है। अब लिखिए basic property of electric charge. अब यहां से आपकी थोड़ी बहुत बातें अब पढ़ाई वाली शुरू होने जा रही है। Basic properties of electric charge, basic properties of electric charge. देखिए सबसे पहली प्रॉपर्टी होती है एडिटिविटी की। एडिटिविटी की नाम से लग रहा कुछ ऐड किया जा रहा है। एडिटिविटी क्या होता है जरा समझिएगा। अगर कोई सब्सटेंस है बड़ा सा, उसमें कुछ पॉजिटिव चार्ज है, कुछ नेगेटिव है, Q1, Q2, Q3, Q4, plus Q1 minus Q2 ऐसे, तो सब पूरा ऐड कर दीजिए, टोटल चार्ज आपको लिखना। लिखिए जरा additivity. The total charge of a system, the total charge of the system, the total charge of the system, अभी हम बता रहे हैं क्या हम बोल रहे हैं, is the algebraic sum, is the algebraic sum of all individual charges, of all individual charges located, located at the different points inside the system, at the different point inside the system, inside the system. मतलब मैं बात सिस्टम की कर रहा हूं, जरा सिस्टम क्या होता है समझिएगा। हमारे मकान में पांच छह कमरे हैं, कम है, झूठ बोल रहा हूं, जहां रहते हैं उसे तीन ही है, नीचे दो हैं, मैं मान लेता हूं, ज्यादा बोलने में क्या दिक्कत है, छह सात कमरे हैं, तो अलग-अलग कमरे हैं, और जब उनको मिला दिया गया वो एक मकान बन गया, एक सिस्टम बन गया। तो यानी कि कोई सिस्टम मान लिया, ये एक, ये एक सिस्टम है, ये बहुत सारे पार्ट से मिलकर बना हुआ है, ये अलग-अलग पार्ट से मिलकर बना हुआ है, ऐसे बहुत सारे पार्ट हैं, इस प्रकार से बहुत सारे पार्ट इसके बना दिए हैं हमने ऐसे, ठीक है, कुछ भी बना सकते हैं आप। अब मान लिया इस पार्ट में प्लस क्यू वन चार्ज है, अब आप कहेंगे कैसे कर लिया, हमने कर लिया, कैसे भी कर लिया, हमने इस पार्ट को अलग से ले गए, <clears throat> जैसे समझिए ये वाला टुकड़ा अलग से हमारे पास था, हमने इसको रगड़ा था कहीं से और इसके कुछ इलेक्ट्रॉन टूट के चले गए थे, इसका प्लस क्यू वन चार्ज आ गया था। ये वाला जो टुकड़ा था हमारा, इसमें हम माइनस क्यू टू है, इसको अलग से कहीं रखा हुआ था हमारे पास, हमने किसी चीज में रगड़ा था, उससे इलेक्ट्रॉन इसमें आ गए होंगे, तो इसमें नेगेटिव चार्ज हो गया। ये वाला पार्ट प्लस क्यू थ्री है, ये माइनस क्यू फोर है, ये प्लस क्यू फाइव है, ये माइनस क्यू सिक्स है, ये प्लस क्यू सेवन है, ये प्लस क्यू एट है, और ये सब टुकड़े हमने ऐसे आके जोड़ दिए उठा करके, तो सिस्टम बन गया। समझ में आई हम क्या कह रहे हैं? ये अलग-अलग टुकड़े थे हमारे पास, <clears throat> हमने किसी भी तरीके से, चाहे रबिंग करके, चाहे फ्रिक्शन करके, चाहे हमने इंडक्शन के द्वारा इसको चार्ज किया था, इसको प्लस चार्ज किया था, इसको माइनस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, और इन सब टुकड़ों को आके जोड़ दिया हमने, ये बन गया सिस्टम। तो इसको सिस्टम कहते हैं। तो total charge of the system की बात जब करेंगे, total charge of the system, of the system, अब यहीं से आपकी गाड़ी इस चैप्टर की शुरू होने वाली है हल्की हल्की। ये समझिए आप पहला कदम उस रोड पे रख दिए हैं जहां से शहर स्टार्ट होने वाला है। तो जब टोटल चार्ज की बात करेंगे तो इन सभी चार्जेस का एल्जेब्रिक सम करना है। एल्जेब्रिक सम का मतलब प्रैक्टिकली समझिएगा, इस प्लस का मतलब क्या हुआ, <clears throat> इलेक्ट्रॉन की कमी, इस माइनस का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। अगर यहां 10 इलेक्ट्रॉन कम है, यहां 10 इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, तो दोनों को जब जोड़ोगे तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, 20।
जीरो हो जाएंगे ना। तो जब बात एल्जेब्रिक वर्ड यूज होता है तो जहां पर साइन चेंज होता है वहां प्लस माइनस लगाते हैं। तो इसको जोड़ दो, Q1 फिर minus Q two plus Q three minus Q four plus Q five minus Q six plus Q seven plus Q eight, इस प्रकार से हम लिखेंगे। तो ये एडिटिविटी प्रॉपर्टी होती है, यानी किसी भी सिस्टम के अंदर अगर बहुत सारे चार्जेस रखे हुए हैं तो उनका एल्जेब्रिक सम आप करेंगे, नेगेटिव पॉजिटिव और विद साइन जोड़ेंगे। ठीक है, नोट करिए इसको, यहां से बात पकड़ने की कोशिश करिएगा। अब थोड़ा टेक्निकल चीजें आना शुरू हो जाएंगी, टफ नहीं है, डरना नहीं। लान साहब भी है क्या? समझ में आई बात? पावनी बात समझ में आ रही है? हैं? तो ये हो गया एडिटिविटी ऑफ चार्ज। मतलब इस सिस्टम को समझने की कोशिश करिएगा, ये सब टुकड़े अलग अलग थे, हमने इन सभी टुकड़ों को अलग अलग चार्ज दिया था। कैसे दिया था वो मेरी मर्जी, मैंने कैसे उससे इलेक्ट्रॉन निकाल लिए, कैसे उसके इलेक्ट्रॉन डाल दिए, वो मेरी मर्जी। इसके बाद उठा के जोड़ दिया है, सिस्टम बन गया। तो इस सिस्टम का अगर पूरा चार्ज आपको निकालना होगा तो आप उसको एल्जेब्रिक सम करेंगे। ठीक है, अब लिखिए क्वांटाइजेशन ऑफ Electric Charge, इस पर बहुत क्वेश्चन आता है। क्वांटाइजेशन ऑफ, ये नोट कर लिया, ये नोट कर लिया है ना, quantization of electric charge, quantization of electric charge. Quantum number पढ़ा होगा आपने, क्वांटम नंबर आपको केमिस्ट्री में पढ़ाया गया होगा, principal quantum number, azimuthal, spin, magnetic, याद है? पूछेंगे नहीं, चिंता मत करें, हाँ बोल दो। क्वांटम नंबर पढ़े ना आपने। यहां क्वांटाइजेशन का मतलब क्या होता है? वहां क्वांटम का मतलब होता है पहली ऑर्बिट, दूसरी ऑर्बिट, तीसरी ऑर्बिट जिसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं। यहां क्वांटाइजेशन का मतलब यह होता है, जरा समझिएगा, किसी सब्सटेंस से अगर इलेक्ट्रॉन जाने हैं, माने इलेक्ट्रॉन इस बॉडी, ये दो बॉडी हमने रगड़ी आपस में, इससे इलेक्ट्रॉन इसमें जाने हैं, तो इलेक्ट्रॉन कंप्लीट इंटीग्रल मल्टीपल में ट्रांसफर होंगे। मतलब एक इलेक्ट्रॉन जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन जाएगा, पचास इलेक्ट्रॉन जाएगा, डेढ़ इलेक्ट्रॉन नहीं जाएगा कि एक इलेक्ट्रॉन पूरा चला गया, एक आधा ऐसे बाहर निकला हुआ, बोले आधा जाएंगे आधा हम घर ही के अंदर रहेंगे, नहीं चलेगा। या तो उधर जाओ या तो अंदर रहो। मतलब अगर किसी बॉडी से दूसरी बॉडी में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होने हैं तो वो इंटीग्रल मल्टीपल में ट्रांसफर होंगे, यानी एक दो तीन चार पचास सौ दो सौ पांच सौ हजार, लेकिन वो हंड्रेड पॉइंट फाइव नहीं जाएंगे कि आधा इलेक्ट्रॉन जाएगा आधा इधर रहेगा। इसको कहा जाता है क्वांटाइजेशन। समझ में आ रही बात?
तो थोड़ा कहानी लिख लीजिएगा। <clears throat> किसने सजेस्ट किया था? फैराडे साहब ने सजेस्ट किया था और मिलिकन साहब ने इसका एक्सपेरिमेंट किया था। तो लिखिएगा it is found, it is found, ऐसा देखा गया, it is found that the electric charge of any body, that the electric charge of any body is always, is always an integral multiple, an integral multiple of a certain minimum amount of charge, of a certain minimum amount of charge, certain minimum amount of charge. <coughs> Formula क्या लिखेंगे? Q is equal to N E, where N is the number of electrons, number of electrons. यानी कि जो चार्ज आएगा उसमें जो चार्ज होंगे वो मल्टी इंटीग्रल मल्टीपल में होने चाहिए। अच्छा, अब जरा समझिएगा, आपने कभी कुछ ऐसी कैलकुलेशंस की हैं कि जैसे कहीं पर two into ten power fifteen value आई हो और आप लिखेंगे it is an order of ten to power fifteen, ऐसा कहीं देखा लिखा हुआ है? जैसे टेन टू पावर में बहुत बड़ी वैल्यू दी हुई है तो आप इसको नेग्लेक्ट करते आप कहते हैं टेन पावर फिफ्टीन ऑर्डर की वैल्यू है। ऐसा कभी देखा है ना आपने, कहीं लिखा हुआ देखा है ना कभी कभी? तो समझ लीजिएगा, अगर टेन टू पावर बहुत बड़ी वैल्यू है तो ये जो, ये जो वैल्यू है टू, इसको नेग्लेक्ट कर दिया जाता है। भाई जैसे कहा गया ना कि भाई इनके पास मिलियंस में रुपया है, तो जैसे अंबानी का रुपया गिना जाता है तो मिलियंस और ट्रिलियंस में गिना जाता है। अब इसको लिखते हैं कि दो लाख बहत्तर हजार पांच सौ पचहत्तर इंटू टेन, ऐसा नहीं लिखते ना, वो केवल टेन टू पावर में बात करते हैं। तो जब हम बात माइक, दो वर्ड जरा पकड़िएगा, microscopic and microscopic, microscopic, microscopic और दूसरा है माइक्रोस्कोपिक, माइक्रोस्कोपिक। ये नाम सुने हैं कभी आपने? माइक्रो लेवल पे और माइक्रो लेवल पे। माइक्रो मतलब माइन्यूट, बहुत छोटी लेवल पे, और माइक्रो मतलब बहुत ह्यूज, बड़े लेवल पे। जब बहुत बड़े लेवल पे हम बात करेंगे तो वहां पर इस ये आपका जो क्वांटाइजेशन सिस्टम फॉलो नहीं करता, यानी वहां ये वाला नंबर नेग्लेक्ट कर दिया जाता है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? तो एक नोटिंग करके लिख लीजिएगा, note, माइक्रो का मतलब समझ में आ गया, बहुत स्मॉल, बहुत छोटी छोटी बातें देखी जाए कि माइक्रोस्कोपिक लेवल पे आपका ऑब्जर्वेशन किया जाए। जैसे आप जब तैयारी करते हैं तो हम लोग माइक्रोस्कोपिक लेवल पे भी बात करते हैं। आपसे कहा Coulomb's Law आता, आपने कहा आता, हमका सुनाओ। अच्छा, अब आपने सुना दिया खड़बड़ खड़बड़, आधा आधा सही आधा गलत, इधर का तंगा उधर जोड़ दिया, हमने कहा लिखो। अच्छा, लिखा तो देखा आधी बात गलत लिख रहे हैं। तो आपका ऑब्जर्वेशन हम माइक्रोस्कोपिक लेवल पे करते हैं। तो माइक्रो मतलब स्मॉल और मैक्रो मतलब ह्यूज, ठीक है। तो लिखिए, एक नोट लिखिए, while dealing, while dealing with microscopic charges, microscopic charges ये वर्ड है, माइक्रोस्कोपिक मतलब huge charge, ten to power 25 electrons. अब टेन टू पावर 25 में 2 का कोई मतलब नहीं होता है। While dealing with microscopic charges we can ignore the quantization of electric charge, we can ignore the quantization of electric charge. अच्छा, ये जो हमने क्वांटाइजेशन की बात की थी, ये सजेशन दिया था फैराडे साहब ने। फैराडे ने इसको सजेस्ट किया था कि ऐसा होता है, और इसका एक्सपेरिमेंट किया था मिस्टर मिलिकन ने, मिलिकन साहब ने इसका एक्सपेरिमेंट करके दिखाया था। तो जब हम ह्यूज लेवल की चार्ज की बात करेंगे, बहुत बड़ी अमाउंट में चार्ज के बारे में बात करेंगे, भाई मान लिया मेरे पास बहुत पैसा हो, बहुत देखा कितना बड़ा हम बोल रहे हैं, मतलब आंखें बिल्कुल मैं बाहर निकली आ रही, बहुत पैसा हो, तो उसमें हम दो दस पचास सौ रुपया थोड़ी बात करेंगे, हम तो टेन टू पावर की बात करेंगे, ठीक है, इतने मिलियन इतने ट्रिलियन। तो जब हम माइक्रोस्कोपिक चार्ज के बारे में बात करेंगे तो इसमें क्वांटाइजेशन को इग्नोर किया जाएगा। एनसीईआरटी में क्वेश्चन भी दिया हुआ है कि इसको इग्नोर किया जाता है क्यों, क्योंकि बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ चार्ज होता है इसलिए उसको इग्नोर किया जाता है। तो हम आते हैं अपने मुद्दे पर, Coulomb's Law. अब लिखिए Coulomb's Law. ये जितना हमने बताया इसमें क्या-क्या आएगा। एक तो Quantization of charge पूछा जाता है कि what is quantization of charge, तो उसमें आप वही लिखेंगे, अभी हमने बताया कि when charge transfer from one body to other then it transfer in the integral multiple of charges. मतलब एक इलेक्ट्रॉन, 50 इलेक्ट्रॉन, 200 इलेक्ट्रॉन, 200.5 इलेक्ट्रॉन नहीं ट्रांसफर होंगे। दूसरी बात आपसे एडिटिविटी की बात करेंगे, दूसरी बात फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी की बात करेंगे, तीसरी बात आपसे इंडक्शन की बात भी कर सकते हैं। अच्छा, कंडक्टर इंसुलेटर आप जानते हैं इसलिए उसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब यहां से आपका सिलेबस स्टार्ट होता है Coulomb's Law. देखिए Coulomb's Law क्या कहता है, सावधान हो जाइएगा। अब यहां से आपका मैटर स्टार्ट हुआ है, टफ नहीं है, बार बार मैं कह रहा हूं, लेकिन हां ठीक ठाक है।
देखो कूलाम साहब ने क्या कहा। कूलाम साहब के पहले न्यूटन साहब बात कर चुके थे। न्यूटन ने अपना रूल दिया था कि दो मास पार्टिकल अगर थोड़ी दूरी पर रखे या दो मास पार्टिकल हों तो उनके बीच में हमेशा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है, हमेशा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है। ये किसका नियम था? न्यूटन का नियम था। कूलाम ने कहा अगर दो स्टेशनरी पॉइंट चार्जेस हैं, point to be noted, charge कैसा होना चाहिए? Stationary, it should not move. दूसरी बात, पॉइंट चार्ज होना चाहिए। पॉइंट चार्ज मतलब क्या होता है? ये एक रॉड है, इसमें यहां से यहां तक चार्ज डिस्ट्रीब्यूट है, नहीं चलेगा। इस पूरे चार्ज को इकट्ठा करो और इकट्ठा करके एक जगह इकट्ठा करके रख दो, तो उसको कहते हैं स्टेशनरी पॉइंट चार्ज। अगर दो स्टेशनरी पॉइंट चार्ज थोड़ी दूरी पर रख दिए जाएं तो उनके बीच में एक फोर्स एक्ट करता है। तो लिखिए थोड़ी कहानी, according to Coulomb's law, according to Coulomb's law, if two, two stationary point charge, two stationary point charge are placed at a distance, are placed at a distance, then they will experience a force, then they will experience a force. Coulomb's law, they will experience a force. उनके बीच में एक फोर्स एक्ट करेगा और वो फोर्स कैसा होगा? That force is, that force is directly proportional to the product of charges, directly proportional to the product of charges and inversely proportional, and inversely proportional to the distance, inversely proportional to the square of the distance between the charges. Pavani, आपको आवाज मिल रही है हमारी? यहां से पॉइंट को उठाइएगा, यहां आपकी फिजिक्स यहीं से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। इसके पहले की थ्योरी थी, थोड़ी सी पढ़ लेना, यहां से आपकी थ्योरी स्टार्ट हो रही है, जरा सावधानी से पढ़िएगा, टफ नहीं है लेकिन थोड़ा सावधान रहिएगा, ठीक है। क्या उन्होंने कहा कि अगर दो stationary point charges, point to be noted, पहली बात दो चार्ज कैसे होने चाहिए? स्टेशनरी होने चाहिए। आप अगर बुक में उठाइए तो चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स।
इसमें इलेक्ट्रिसिटी है लेकिन स्टेटिक है, यहां का चार्ज मूव नहीं करेगा, चार्ज एक जगह प्लेस रहेगा और वहीं पे बैठे बैठे अपना भौकाल टाइट करेगा, अपनी गुंडागर्दी दिखाएगा। और जब वो चार्ज चलना शुरू कर देगा तो वो करंट फ्लो करेगा, तो हम पढ़ा पढ़ेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी। और जब वो करंट फ्लो करेगा तो अपने चारों ओर एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा, तो हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। तो कुल मिलाकर के चार्ज अलग अलग स्टेट में रहेगा, अभी फिलहाल स्टेशनरी है। तो उन्होंने कहा सपोज ये दो चार्जेस हैं और ये Q1 and Q2, nature कुछ भी हो सकता है, हमने उसके साइन के बारे में बात नहीं किया, और इनके बीच डिस्टेंस r है, तो कूलाम साहब ने कहा कि they will experience the force. क्या होगा? That force is proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance between the charges. तो F proportional Q1 Q2 upon R square. अब अगर हम यहां पर इक्वल टू करें तो फिलहाल यहां पर हम एक कांस्टेंट लिखते हैं K, Q1 Q2 upon R square, जहां पर K की वैल्यू यहां क्या है, where K is equal to, इसकी वैल्यू होती है nine into ten to power nine, value याद करनी पड़ेगी आपको। और अगर यहां K की वैल्यू हम निकालें फार्मूला के हिसाब से तो K की वैल्यू क्या निकल रही है, F R square upon Q one Q two. और अगर मैं इसकी यूनिट की बात करूं तो F की यूनिट न्यूटन, आर स्क्वायर की मीटर स्क्वायर और अपान कूलाम स्क्वायर। तो K की वैल्यू होती है nine into ten to power nine newton metre square पर कूलाम स्क्वायर, ये इसकी यूनिट होती है। यहीं से बात को उठाइएगा, Coulomb's Law से ही आपका चैप्टर स्टार्ट है, वो तो बेसिक कंसेप्ट बताया गया था थोड़ा बहुत। अब जरा देखिए ध्यान से, एक्सपेरिमेंटली एक चीज देखी गई, अब यहां जरा सावधान होकर के सुनिएगा। एक्सपेरिमेंटली साइंटिस्ट ने जो K की वैल्यू दी वो दी one upon four pi epsilon naught. ये एप्सिलॉन है, मतलब ये ई की तरह ऐसे बनता है, इसे बिलोंग्स होता है ना सेट थ्योरी में, यहां नॉट भी बोलते हैं, कुछ लोग जीरो बोलते हैं, इसको एप्सिलॉन भी बोला जाता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। इसको कहते हैं one upon four pi epsilon naught, और इसकी वैल्यू यही है nine into ten to power nine newton metre square पर कूलाम स्क्वायर। तो इसका मतलब के की जगह हम क्या यूज करेंगे, one upon four pi epsilon naught, जहां पर एप्सिलॉन नॉट क्या है, वेयर एप्सिलॉन नॉट क्या है, permittivity permittivity of free space. ये फ्री स्पेस की परमिटिविटी होती है। अभी हम बता रहे हैं क्या लफड़ा क्या है। और इसकी वैल्यू होती है 8.85 इंटू टेन टू पावर माइनस ट्वेल्व। और अगर यूनिट निकालेंगे तो ये आएगी coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो इसको कहते हैं permittivity of free space. जरा समझिए लफड़ा क्या है, नोट कर लिया? अब जरा समझिएगा ये परमिटिविटी क्या होती है। आप कभी कहीं पर 11,000 की लाइन जा रही है, ऊपर से चली जा रही है, उसके बगल से आप निकल रहे हैं, आपको करंट लगती है? या कोई तार जा रहा है, तार में करंट फ्लो हो रही है और आप बगल से निकल जाते हैं, तो क्या आपको करंट लगती है? अब ये कहेंगे हम छू लेंगे उसको, तो अब वो एक अलग की बात, आप उसको चिपक जाओ जाकर के, वैसे करंट नहीं लगती ना। तो ये होता क्या है, ये परमिटिविटी है क्या, लफड़ा क्या है, जरा इसको समझने की कोशिश करिएगा। एक चार्ज है, अपने चारों ओर एक फील्ड क्रिएट करता है, अभी आगे पढ़ाया जाएगा आपको, जिसको कि इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। अब जरा समझिएगा, इस चार्ज ने इस चार्ज के ऊपर फोर्स लगाया, क्या ये चार्ज इसको टच कर रहा है? ये दोनों चार्ज आर डिस्टेंस पे रखे हुए हैं, क्या एक दूसरे को टच कर रहे हैं? नहीं टच कर रहे हैं। इसका मतलब ये कैसे फोर्स लगा सकता है भाई? इसने फोर्स लगाने के लिए कुछ, कुछ स्ट्रिंग्स टाइप की भेजी होंगी, कुछ एक, एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, कुछ फील्ड भेजा होगा इसने, नहीं भेजा होगा। तो जब इसने फील्ड यहां पर स्ट्रिंग्स भेजी होंगी, मैं मान लेता हूं कि इसने यहां से फील्ड ऐसे स्ट्रिंग्स भेजी यहां से, मान लेता हूं, मैं मान लेता हूं, और ये इसने 200 स्ट्रिंग भेजी या 100 स्ट्रिंग भेजी, और इस 100 स्ट्रिंग से इस चार्ज को एक घसीट रहा अपनी तरफ या रिपेल कर रहा है। तो मीडियम क्या करता है, मीडियम उस 100 स्ट्रिंग में से पचास या 75 स्ट्रिंग एब्जॉर्ब कर लेता है, नहीं जाने देता। इसको कहते हैं उसकी परमिटिविटी। जितनी लाइंस को ये एब्जॉर्ब कर लेता है वो उस मीडियम की परमिटिविटी है, उतने टाइम्स वो कम कर देता है उसकी वैल्यू। इसी को कहते हैं मीडियम। मीडियम का नेचर है। देखिए हम जो भी स्टडी कर रहे हैं, हम नई साइंस नहीं बना रहे हैं, हमारे चारों तरफ जो घटित हो रहा है, जो इवेंट हो रही हैं, उन्हें केवल हम पढ़ रहे हैं कि ये हो क्यों रही है, हो कैसे रही है, ठीक है। तो हम जब किसी वायर के बगल से निकलते हैं, उस वायर में करंट फ्लो हो रही होती है, उसके चारों ओर एक फील्ड क्रिएट हो रहा होता है, हम उसके बगल से निकल जाते हैं। मतलब क्या है कि हमारे और वायर के बीच में जो मीडियम है वो मीडियम उन इलेक्ट्रिक लाइंस को एब्जॉर्ब कर लेता है, वो उस मीडियम की परमिटिविटी है। तो समझ में आया परमिटिविटी क्या होती है? समझ में आया परमिटिविटी क्या होती है? हाँ बोलो भाई। आपने एक लकड़ी, सूखी लकड़ी ले ली और अपने घर में जो स्विच है, स्विच के अंदर ऐसे डाला और दूसरा एंड अपने हाथ में पकड़ा। स्विच के अंदर करंट था, चार्ज था, आपकी बॉडी में चार्ज है और आपने इसको पकड़े खड़े हैं, आपको करंट नहीं लग रही है। क्यों? क्योंकि वो लकड़ी उस इलेक्ट्रिक फील्ड को परमिट नहीं कर रही है, उस इलेक्ट्रिक फील्ड को एब्जॉर्ब कर लेती है। ये उस लकड़ी की परमिटिविटी है। बात समझ में आई? अब आपकी एक सहेली आ गई और आप हमेशा उससे गुस्सा ही रहती हैं। आपने कहा देखो मैंने इस लकड़ी को पकड़ रखा है और मुझे करंट नहीं लग रहा है, तुम बड़ी बहादुर हो तो तुम भी पकड़ो। उसने कहा हम भी लाओ पकड़ते हैं। लेकिन आपने एक चालाकी कर दी थी, एक पतला सा लोहे का तार उसमें लगा दिया था अपने अंदर से। बाद में एक दूसरी लकड़ी उठाई, उसमें पतला सा तार था, वो उसको दिख नहीं रहा था। उसने भी प्लग लगाया और उसने भी पकड़ खड़ी होकर बहादुर होकर मैं भी पकड़ सकती हूं। उसकी स्थिति क्या हो जाएगी आप जानते हैं, क्या लफड़ा हुआ? उस लोहे के तार की परमिटिविटी कम थी, उसने क्या किया, जो इलेक्ट्रिक लाइंस आनी थी उसमें से बहुत सारी लाइंस को जाने दिया, बोले जा, ये उसकी परमिटिविटी है। आप समझ में आई बात? तो किसी भी चार्ज के चारों ओर एक फील्ड होता है जिसको कि इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं, और उस फील्ड के अंदर जब कोई दूसरा चार्ज जाता है या उस फील्ड, सॉरी वो फील्ड जो होती है, मीडियम क्या करता है, उस फील्ड लाइंस को एब्जॉर्ब कर लेता है। वो उस मीडियम की परमिटिविटी है जो वो एब्जॉर्ब कर लेता है। अब अलग-अलग टीचर अलग-अलग बताते हैं। हमने क्या कहा कि 100 लाइंस निकली, मीडियम ने 75 एब्जॉर्ब कर लिया, 75 एब्जॉर्ब कर लिया, तो मीडियम की परमिटिविटी 75। कुछ टीचर कहते हैं कि 75 एब्जॉर्ब कर लिया, 25 जाने दिया, तो उसकी परमिटिविटी 25। दोनों के बताने के अंदाज अलग-अलग हैं, लेकिन मतलब वही है कि मीडियम का इलेक्ट्रिक फील्ड को एब्जॉर्ब कर लेना, परमिट न करना, वो उसकी परमिटिविटी होती है। समझ में आई बात? हम्म, थोड़ा याद भी करना पड़ेगा, ये मीडियम में ऐसा होता है। आप कहीं वायर है, वायर के बगल से निकलते हैं, आपको करंट नहीं लगती है। क्यों? क्योंकि मीडियम उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। अगर मीडियम एब्जॉर्ब ना कर पाए तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट ही नहीं हो सकती थी, तो जैसे जनरेट होती बगल वाले को करंट मार देती। तो यानी कि के की जगह क्या रखते हैं, one upon four pi epsilon naught. Note कर लिया इसको। So F is equal to, जो Coulomb's Law हम यूज करेंगे वो करेंगे one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. तो ये फार्मूला Coulomb's Law होगा। तो आज की बात समझ में आई।